नमस्ते, प्रणाम ऑल ऑफ you. आज का जो विषय है कारक ग्रह और कारक ग्रह से विशेष भाव। देखिए, एक थ्योरी है कारक ग्रहों की, एक वीडियो मैं पहले भी बना चुका हूं कारक ग्रहों के ऊपर। आज का जो मेरा विषय रहेगा कारक ग्रह आपका कर्म क्षेत्र। हम सभी को पता है कि कर्म क्षेत्र के लिए हम लोग 10th house देखते हैं, 10th Lord देखते हैं, लेकिन एक विधि बताई गई है कि आप शनि को भी देखिए, क्योंकि कारक ग्रह जो है कर्म का वो आपका शनि है। शनि की स्थिति देखिए और शनि से दशम भाव की स्थिति को भी आपको देखना पड़ेगा। अगर मैं बात करूं bhrigu nandi nadi की, मैं बात करूं तो bhrigu nandi nadi में तो उपयोग ही यहाँ पर शनिदेव का होता है कर्म क्षेत्र की गणना को देखने के लिए कि किस प्रकार का कर्म क्षेत्र होगा, किस प्रकार का धन अर्जन होगा जीवन के अंदर। तो स्वाभाविक रूप से आप मान करके चलिए कि शनिदेव की शुभता जीवन के अंदर बहुत ज्यादा आवश्यक है किसी के भी लिए। जब मैं बात करता हूं शनिदेव से दशम स्थान की, कर्म स्थान की, तो हम लोग वहां पर क्या करते हैं, यूज करते हैं ट्राइनल हाउसेस का। तीन जो है आपका, अगर मैं शनि लूंगा तो शनि से दूसरा भाव, शनि से छठा भाव, शनि से दसम भाव, वो तीनों जो त्रिकोण है वो हम लोगों के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं। हम लोग क्या करेंगे, सिंपल सी गणना ये करेंगे, हम लोग किसी भी चार्ट में हम लोग जाएंगे और जाकर के सबसे पहला स्टेप ये रहेगा कि आप देखिए कि शनिदेव की क्या स्थिति है। शनिदेव यदि वहां पर पीड़ित अवस्था के अंदर है, जिस भी राशि के अंदर वो बैठे हुए हैं, शत्रु ग्रह के साथ में युत हैं या शत्रु ग्रह से दृष्ट हैं, वो देखिए आप। यदि वहां पर कोई पाप ग्रह है या कोई शनि जो है पीड़ित अवस्था के अंदर है, जहां पर वो स्थित है वहां पर, या उसके त्रिकोण स्थान से अगर वो पीड़ित अवस्था के अंदर है, तो हम लोग मान करके चलते हैं कि जो व्यक्ति है, व्यक्ति विशेष जो है अपने जीवन के अंदर जो है प्रथम के जो 30 वर्ष होंगे जीवन के, जो कर्म क्षेत्र के, वहां पर उसको परेशानी आएगी और उसके बाद में उसका जीवन जो है वो पूर्ण रूप से प्रारंभ स्टार्टिंग हो जाएगा। यदि उसके सेकंड हाउस के अंदर कोई शुभ ग्रह की स्थिति हो या दशम स्थान के अंदर कोई शुभ ग्रहों की स्थिति, एग्जाम्पल के तौर पे मैं बता देता हूं आप लोगों को, थोड़ा सा मुश्किल होगा ऐसे समझने में। आप लोगों के सामने कुंडली है, इसमें आप देखिए कि शनि जो है लगन कुंडली का दशमेश है। अब मुझे यहां पर जो इंपॉर्टेंस देनी है, सबसे पहले इंपॉर्टेंस देनी है कि शनि की क्या स्थिति है। तो यहां पर देखिए जो शनि है, शनि मंगल के द्वारा दृष्ट है, शनि के ऊपर राहु की भी दृष्टि है। और अगर मैं नाड़ी ज्योतिष की बात करूं तो वो ट्राइनल एस्पेक्ट्स लेते हैं 1, 5, 9। तो यहां पर देखिए शनि के त्रिकोण के अंदर राहु की स्थिति बनती है और शनि के सप्तम स्थान से मंगल की दृष्टि भी यहां पर बनती है।
हमारा बिंदु है शनि से दशम स्थान। तो यहां पर आप देखिए कि शनि देव जहां पर स्थित हैं तो शनि से दशम भाव जो है वो बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण हो गया। तो शनि से दशम भाव जो है वहां पर आपका वृश्चिक राशि है और वहां पर शुभ ग्रह बैठे हुए जुपिटर, गुरुदेव वहां पर बैठे हुए। इंपॉर्टेंस देखिए इसमें इस चीज का होता है कि आपका ट्राइनल, जब हम लोग बात करते हैं अर्थ त्रिकोण, आपने सुना होगा धर्म त्रिकोण, अर्थ त्रिकोण। इसका अर्थ यह है कि सेकंड हाउस किसी भी प्लेनेट से बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है, वो आपका अर्थ से संबंध रखता है। Second house, sixth house and 10th house. जब हम लोग bhrigu nandi nadi के अंदर हम लोग आते हैं तो वहां पर हम लोग देखते हैं कि आपके शनि से दूसरे भाव के अंदर किस प्रकार के ग्रहों का संबंध है। पहली स्थिति है जो मैंने बताया कि पहले आप स्थिति में देखिए कि शनि के त्रिकोण में कौन कौन बैठे हैं, उसके सप्तम में कौन बैठा। उसके बाद में दूसरा स्टेप ये होगा कि शनि से दूसरे स्थान के अंदर सेकंड हाउस का मतलब यही हो गया कि अर्थ त्रिकोण मेरे को देखना है कंप्लीट। मैं देख रहा हूं यहां पर दशम स्थान, दशम भाव की राशि, क्योंकि अगर अर्थ त्रिकोण में सेकंड हाउस में भी कोई प्लेनेट है तो उसका प्रभाव भी जो है वो आपके दशम भाव पे होगा। इसका अर्थ यह है यहां पर इस व्यक्ति के जीवन के अंदर शनि से दशम भाव के अंदर जो राशि है, शनि से सप्तम स्थान में मंगल है, तकनीकी दक्षता आती है, और शनि से दशम स्थान का जो स्वामी है वो भी मंगल ही है। और जहां पर जुपिटर बैठे हुए, गुरुदेव बैठे हुए, ऊपर से बुध की वहां पर दृष्टि है और सूर्य की दृष्टि। इसका अर्थ है व्यक्ति का जो विशेष का जो कर्म क्षेत्र है वो व्यक्ति का कर्म क्षेत्र तकनीकी दक्षता के अंदर हो, तकनीकी संबंधी हो, और जीवन के 30 वर्ष के बाद व्यक्ति विशेष के जीवन के अंदर विशेष प्रभावी रूप से राजयोग बने और व्यक्ति अपने कर्म क्षेत्र के अंदर बहुत अच्छी सफलताएं उसके बाद में पाए। Thank you so much, धन्यवाद। छोटा सा वीडियो है तो मैं समझता हूँ कि छोटे से वीडियो में लॉन्ग वीडियो नहीं करके स्मॉल वीडियो ज्यादा अच्छा है, ताकि आप लोग समझ भी सकते हैं, देख भी सकते हैं। एक उदाहरण और लेते हैं, जैसे यहां पर आप देख लीजिए इंदिरा गांधी जी का उदाहरण ले लें। यहां पर आप देखिए शनिदेव जहां पर भी स्थित है तो शनि के त्रिकोण में देखिए आप यहाँ पर सूर्यदेव बैठे हुए हैं और बुद्धदेव बैठे हुए हैं। इसका अर्थ यह है कि शनिदेव जो है प्रथम स्थिति के अंदर हम लोग क्या कहते हैं कि शनिदेव जो है सरकार से संबंध रखेगा, जो भी कारकत्व है सूर्य के। इंपॉर्टेंस अब किसका इंपॉर्टेंस है शनि से दशम स्थान का। तो शनि से दशम स्थान में आप देखिए जो कि आपका मेष राशि है और उसका जो स्वामी है मंगल, वो शनि से दूसरे स्थान में बैठे और शनि से शत्रुवत है। इसका अर्थ यह है कि जीवन में प्रथम स्थिति के अंदर राजयोग कारक स्थितियां तो शुरू से बनी हुई है, क्योंकि शनि के त्रिकोण में आपका सूर्य और बुध आ गया। लेकिन जब भी शनि मंगल को पार करेगा ट्रांजिट के अंदर, अर्थात यह है कि आपका 35वीं जो आयु है, 35 की जो आयु है, ऑलमोस्ट आप मान करके 33 की जो आयु होगी उसके बाद में व्यक्ति विशेष के जीवन के अंदर जो कर्म क्षेत्र के अंदर है बहुत अच्छी स्थितियां इनको प्राप्त होंगी। और यहाँ पर देखिए शनि से दूसरे स्थान में आपका लियो साइन, अग्नि तत्व राशि, तो इसका मतलब है कि वो सत्ताएं, पावर और वो सारी की सारी चीजें जो है इनको प्राप्त हो। कब होनी है वो 33वें साल के बाद में प्राप्त। Thank you so much, धन्यवाद। आशा करता हूं कि जो मैं विषय समझाना चाह रहा था वो आप लोग समझो। Thank you.